Hello फ्लोनर्स, this is Nikita और अब जरा इन्हें देखो। ये है youtube India के चाइल्ड कपल्स जिनकी एज पंद्रह से सत्रह के बीच है। एंड माइंड you, इनमें से दो कपल्स के तो बच्चे भी हो चुके हैं। child marriage in India में न्यू नहीं बल्कि काफी कॉमन हो चुका है। इनफैक्ट यूनिसेफ की एक रिपोर्ट में तो ये तक सामने आया कि आज की डेट में india में दो सौ तेईस मिलियन चाइल्ड ब्राइड्स है और इनमें से भी एक सौ दो मिलियन की तो शादी पंद्रह साल की उम्र के भी पहले हो चुकी है। लास्ट तीन सालों में सिर्फ महाराष्ट्र से ही पंद्रह हजार चाइल्ड मैरिजेस के केसेस रजिस्टर हुए हैं। सो अब अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं child marriage indian culture का एक बहुत ही अहम हिस्सा लगता है। एंड काफी सारे लोग तो इसको जस्टिफाई करने के लिए ऐसा भी कहते हैं कि तुम तो आज के युवा हो, हमारे पूर्वजों ने भी child marriage किया था तो क्या वो लोग गलत थे? अब वो गलत थे या नहीं, ये बहस करने से बेहतर ये है कि हम ये जान लें कि क्या child marriage वाकई में हमारे कल्चर का एक अहम हिस्सा था। So well the answer is बिल्कुल भी नहीं। एंशिएंट indian टेक्स्ट में सिर्फ इन आठ तरीकों की शादियों का ही जिक्र है एंड जिनमें भी कहीं पे भी child marriage का कोई भी मेंशन नहीं किया गया है। हमारे अठारह पुराणास में भी कहीं पे भी a young girl child getting married at an early age का कोई भी जिक्र नहीं है। इनफैक्ट मत्स्य एंड गरुड़ पुराण में तो एक वुमेन की मैरिजेबल एज ट्वेंटी बताई गई है। चलो india की the most famous book Kamasutra के चैप्टर छह का ये वर्स ही ले लो। विवाह धर्मस्य उपयुक्तम आयु इति स्त्रियनम परिवृते, मतलब कि only after a mature age should a woman marry. And नीति शास्त्र में भी चाणक्य ने ये क्लियरली लिखा है कि एक लड़की को mentally, physically and emotionally mature होने के बाद ही शादी जैसे एक अलायंस में बंधना चाहिए। एंड ये मैच्योरिटी द्विदशम यानी कि बीस साल की उम्र क्रॉस करने के बाद ही आती है। अब ये सारी चीजें तो क्लियरली एक ही बात को पोर्ट्रे करती है कि child marriage कहीं पे भी india का पार्ट था ही नहीं। मतलब कि this proves कि इसे कहीं से तो लाया रहेगा। सो, कौन लाया इसे? Well, invaders. Child marriages date back होती है एंशिएंट ग्रीस और रोमन एम्पायर तक। एंशिएंट ग्रीस में अर्ली marriage और टीनेज मदरहुड देखा गया है। इनफैक्ट रोमन एम्पायर में तो गर्ल्स बारह साल की उम्र में और बॉयज चौदह साल की उम्र में तक शादी कर सकते थे। चलो ये तो हुई वर्ल्ड की बात, लेकिन india में child marriage को डेट बैक किया जाता है दिल्ली सल्तनत। सो टेंथ सेंचुरी में सबसे पहले टर्किश इन्वेडर महमूद गजनी भारत में आया। अब इसके अपने नियम कायदे और इसका मार काट बलात्कार का जो कल्चर था वो इसके बाद भी आने वाले इन्वेडर्स ने कंटिन्यू किया। अब इससे प्रॉब्लम ये आई कि india में औरतों का स्टेटस गिरने लग गया, उन्हें अक्सर गिफ्ट्स या फिर स्लेव्स के तौर पर एक्सचेंज किया जाने लगा। एंड फाइनली सिचुएशन यहाँ तक आ पहुंची कि नेटिव इंडियंस अपनी बेटियों को बचाने के लिए या मे बी अपने प्रोटेक्शन की जिम्मेदारी से जल्द से जल्द पीछा छुड़वाने के लिए किसी भी इन्वेडर या फिर उनके सिपाहियों की नजर पड़ने से पहले ही उनकी शादी कराने लग गए। बट अगर आज की तारीख में देखा जाए तो किसी भी इन्वेडर का कोई डर नहीं है। ऑब्वियसली कोई भी किसी को उठा के लेके नहीं जाने वाला है, तो फिर आज क्यों ये कंटिन्यू हो रहा है india में? सो, अब जब यूनिसेफ india के मेजर इश्यूज को स्टडी कर रहा था तब वो चाइल्ड मैरिजेस होने के पीछे पांच मेजर रीजंस पे आया। First is consolation. India में शादी का मतलब दो अलग अलग फैमिलीज का एक होना, और इसीलिए ज्यादातर दोस्ती को रिश्तेदारी में बदलने के लिए फैमिली मेंबर्स बच्चों के जन्म से पहले ही उनका रिश्ता फिक्स कर देते हैं। Reason number two, Why educate? India में चाइल्ड मैरिजेस ज्यादातर गरीब घर में होते हैं। अब इन घरों में एजुकेशन को स्किप करके शादी इसीलिए जल्दी करवा दी जाती है ताकि घर का एक मेंबर कम हो जाए और घर अच्छे से चल सके। Reason number three, dowry. Haryana जैसे स्टेट्स में जहां पर लड़कों की तादाद लड़कियों से ऑलरेडी काफी ज्यादा है, वहां पर कई बार लड़कियों को शादी करने के लिए खरीद कर लाया जाता है एंड जिसमें भी ज्यादा प्रेफरेंस दिया जाता है यंग लड़कियों को। अब क्योंकि यंग लड़कियों का प्रेफरेंस ज्यादा है, इसीलिए यंग लड़कियों के लिए डाउरी के जो रेट्स होते हैं वो हल्के से कम होते हैं as compare to older women. And इसीलिए भी माँ बाप अपने बच्चियों की शादी कम उम्र में करा देते हैं ताकि बड़े होने पर उनकी ज्यादा कीमत ना देने पड़ी डाउरी के लिए। Reason number four, safety. जिन गांवों में लोगों की एवरेज एज काफी हाई होती है वहां पर एक यंग और फाइनेंशियली स्टेबल लड़का मिलना किसी लॉटरी से कम नहीं होता। और इसीलिए कुछ बैकवर्ड और रूरल इलाकों में जैसे ही ऐसा कोई अच्छा लड़का लड़की वालों को मिलता है तो ऑब्वियसली उस लड़के को तुरंत ही अपनी बेटी के लिए बुक कर दिया जाता है। एंड फाइनली child marriage करने का रीजन नंबर फाइव है चैस्टिटी। india के कुछ इलाकों में कई पेरेंट्स का ये मानना है कि अपनी बेटी का कन्यादान करवाने का मौका मिलना उनके लिए स्वर्ग के दरवाजे खोलने के बराबर है। बट what if बेटी बड़ी हो गई और उसने खुद का लाइफ पार्टनर खुद ही चुन लिया तो फिर तो परिवार की नाक कट जाएगी और पेरेंट्स ऑफिशियली अपनी बेटी का कन्यादान करने का जो मौका है वो खो देंगे, which by the way means no reward points. और इसीलिए भी उनकी शादी एक यंग एज में बचपन में ही करा दी जाती है। लेकिन according to the recent National Family Health Survey N F H S, आज के तारीख में india में हर चार में से एक फीमेल की शादी अठारह साल होने के पहले हो गई है। और india में करीब करीब six point eight percent women nineteen साल की होने के पहले ही प्रेग्नेंट भी हो चुके हैं। अब इतने कम उम्र में शादी और बच्चे होना यानी सीधे सीधे complications complications like severe health problems. According to UNICEF हर दो में से एक लड़की जो उन्नीस साल से पहले प्रेग्नेंट होती है वो बच्चे के डिलीवरी के वक्त कॉम्प्लिकेशंस फेस करती ही है, और जिसमें से भी इकहत्तर पॉइंट सात परसेंट कॉम्प्लिकेशंस तो सिर्फ प्रीमेच्योर डिलीवरी से जुड़े होते हैं और माँ और बच्चे दोनों के लिए जान ले सकते हैं। एंड इसी वजह से आज india दो मेजर प्रॉब्लम्स भी फेस कर रहा है। सबसे पहले है maternal mortality and second is infant mortality. तो सबसे पहले अगर मैटरनल मोर्टालिटी की बात करें तो एक टीनेज लड़की में वजाइना और एनस को सेपरेट करने वाली पेरिनियल लेयर इतनी मजबूत नहीं होती है कि डिलीवरी के वक्त होने वाले मसल के स्ट्रेचेस को वो झेल सके। अब अगर ऐसे कंडीशन में एक लड़की को प्री मैच्योर डिलीवरी से भी गुजरना पड़ता है तो इसका मतलब होता है पेरिनियल लेयर का फटना, जिसे साइंटिफिक लैंग्वेज में रेक्टोवेजाइनल फिस्टुला कहते हैं। एंड फिर इसके वजह से उस टीनेज लड़की के शरीर में इंटरनल ब्लीडिंग स्टार्ट हो सकती है एंड फिर इस सब के चलते उसकी मौत तक हो सकती है। आप लिटरली मानोगे नहीं, लेकिन करंटली प्रेजेंटली india में करीब दो मिलियन लड़कियां इस फिस्टुला के प्रॉब्लम से जूझ रही है। And to top it up करीब करीब एक लाख नए केसेस इसमें हर साल ऐड भी हो रहे हैं, जो बच्चों के लिए भी बहुत ज्यादा खतरनाक होते हैं। अब बात करते हैं इन्फेंट मोर्टालिटी के बारे में। अकॉर्डिंग टू अ रिपोर्ट बच्चों के मरने का रेट या फिर सिंपली इन्फेंट मोर्टालिटी का रेट टीनेज माओ के बच्चों में काफी ज्यादा होता है। एंड ज्यादा से मेरा मतलब है ओल्डर माओ से सेवेंटी फाइव परसेंट ज्यादा। बट चलो ये तो सिर्फ हेल्थ प्रॉब्लम्स हुए जो एक लड़की फेस कर सकती है। इसके अलावा child marriage की वजह से दूसरी सबसे मेजर प्रॉब्लम जो लड़कियां फेस करती है वो है इलिटरेसी। कई सारे गवर्नमेंट द्वारा published official human rights research report में ये बार बार पाया गया है कि india में स्पेसिफिकली लड़कियों की शिक्षा में जो तीन सबसे बड़े ऑब्स्टिकल्स होते हैं वो है फैमिली, प्रेगनेंसी और child marriage. अब नो एजुकेशन का मतलब है नो जॉब और नो जॉब का मतलब है नो मनी या फिर गरीबी। एंड इसीलिए ये चीज़ भी देखी गई है कि ऐसे घरों में जहाँ पर चाइल्ड मैरिजेस हुए हैं उन लड़कियों के साथ बड़े होकर भी वो ज़्यादा डोमेस्टिक वायलेंस के लिए वल्नरेबल हो जाती है, क्योंकि अपने हस्बैंड के अलावा उनके पास खुद का फाइनेंशियल फ्रीडम भी नहीं होता है, फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस भी नहीं होता है और प्लस इलिटरेसी की वजह से उन्हें इतनी समझ भी नहीं होती कि ये जो उनके साथ हो रहा है वो गलत हो रहा है। एंड इसी चीज़ का रेपरकशन है कि इस चीज़ को भी डिनाई नहीं किया जा सकता कि child marriages and abuse can lead to teen widows, यानी कि काफ़ी सारी बच्चियां टीन एज में ही विधवा हो जाती हैं। दो हज़ार एक के सेंसस के अनुसार सिर्फ india में ही करीब एक लाख सात हजार विडोज दस से चौदह साल की एज ग्रुप की थी और करीब करीब एक लाख सत्ताईस हजार विडोज पंद्रह से उन्नीस साल की एज ग्रुप की थी। इनफैक्ट इस डेटा के बाद दो हज़ार एक के सेंसस को काफी क्रिटिसिज्म भी मिला था क्योंकि उन्होंने दस साल से कम उम्र वाली लड़कियों को कंसिडर ही नहीं किया था और इसीलिए गवर्नमेंट ने नेक्स्ट सेंसस से इस डेटा को ही कलेक्ट करना बंद कर दिया। बट अब जब इतने सारे कॉम्प्लिकेशंस है और जब हमें ये भी पता है कि हमारे कल्चर का भी एक हिस्सा नहीं है, तो भी आखिर क्यों एट लास्ट इसे indian कल्चर से ही जोड़ा जाता है? सो वेल, जब हमने इसमें हल्का सा रिसर्च किया, हमें इसके पीछे दो मेजर रीजंस मिले। सबसे पहले तो जब भी चाइल्ड मैरिजेस की बात आती है लोग उसे सीधा दया भागा इस बुक से जोड़ देते हैं, जिसमें चाइल्ड मैरिजेस को हिंदू कल्चर का एक हिस्सा बताया गया। बट कोई भी ये बात नहीं बताता कि इस बुक को ट्वेल्थ सेंचुरी में लिखा गया था, जब india में टर्किश एंड अफगान इन्वेडर्स अपना रूल कर रहे थे। मतलब ये तब की बात है जब दिल्ली सल्तनत इसे यहाँ पर लेकर आया। दूसरा कारण ये भी है कि हमारे एंशिएंट टेक्स्ट में कोटेड चीजों को जानबूझ के गलत इंटरप्रेट करके फैलाया जाता है। फॉर एग्जाम्पल अंगिरा स्मृति, जिसे सेज अंगिरास ने लिखा गया है, जो ऋग्वेदा में the teacher of divine knowledge कहा गया है, उनकी स्मृति में लिखे गए इस शब्द वृशाली को ओमान में ऐसी लड़की जिसका मेंस्ट्रुएशन शुरू नहीं हुआ है ये कहा गया है, जबकि कई सारे स्कॉलरली इंटरप्रिटेशंस ये कहते हैं कि उसका ओरिजिनल मीनिंग तो the one who is blessed होता है। अब अगर देखा जाए तो हमारी बहुत सारी चीजों को गलत इंटरप्रेट करके उसे फैलाया जाता है रैम्पेंटली। जैसे कि indian कल्चर में, indian tradition में औरतें मर्दों से कम होती है, या फिर india में कास्ट सिस्टम तो पहले से ही है और उसे फॉलो करना ही है। ये सारी बातें हमें हमेशा सिखाई जाती है, लेकिन कोई ये नहीं बताता कि ये सारी चीजें कई बार बाहर से भी आई है। जैसे कि for example in the case of caste discrimination, India में ये चीज ब्रिटिशर्स ने फैलाया। And unlike many big religions, Indian culture में, indian tradition में औरतों को भगवान भी माना जाता है। हमारे यहाँ पर कितनी सारी देवियां हैं जिन्हें इंडियंस पूजते भी हैं, which means कि हमारा कल्चर हमें उन्हें डिसरिस्पेक्ट करना नहीं सिखाता है। सो, अब आप बताओ कि आपको क्या लगता है ये आखिर आ कहाँ से रहा है? क्या आपके हिसाब से ये वाकई में हमारे indian कल्चर और ट्रेडिशन का ही एक हिस्सा है? क्या आपके हिसाब से ये हमारे indian ओरिजिनल कल्चर का ही हिस्सा है, या फिर ये हमारे indian history का एक हिस्सा है? वेल, आपके जो भी ओपिनियंस है मेरे साथ नीचे कमेंट सेक्शन में शेयर करना, एक डिबेट करते हैं।
एंड अगर आपको मेरे आज के इस वीडियो का मैसेज सही लगा तो प्लीज इसे जितना हो सके अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करो। वीडियो में बोली गई मेरी बातों से अगर आप एग्री करते हो तो प्लीज इसे एक लाइक कर दो और ऐसे ही एडुटेनमेंट बेस्ड वीडियोस देखते रहने के लिए मेरे चैनल।